So good morning guys, और Current Affairs के रिवीजन वाले वीडियो में सबसे पहले हम पुराने महीने के Current Affairs का रिवीजन करते हैं। तो हमारा पहला प्रश्न क्या है? The big thoughts of little love नाम की बुक को किसने लिखा? आंसर होगा करण जौहर ने। फिर है साइकिलिंग फेडरेशन ऑफ इंडिया, ये किस वर्ष में देश में पहली बार साइकिलिंग शिखर सम्मेलन की मेजबानी करेगा? तो आंसर होगा 2021 में। साइकिलिंग फेडरेशन ऑफ इंडिया, इसके अध्यक्ष हैं परमिंदर सिंह ढींडसा, नई दिल्ली में हेडक्वार्टर है। फिर प्रेस ट्रस्ट ऑफ इंडिया के नए अध्यक्ष कौन बने? तो आंसर होगा अवीक सरकार। फिर है सीबीडीटी यानी कि central board of direct tax के अध्यक्ष का कार्यकाल छह महीने के लिए बढ़ा दिया गया। नाम बताइए उनका, प्रमोद चंद्र मोदी उनका नाम है। फिर है हिंदुस्तान शिपयार्ड लिमिटेड के नए सीएमडी कौन बन गए? तो आंसर होगा हेमंत खत्री। ये जो हिंदुस्तान शिपयार्ड लिमिटेड है इसका हेडक्वार्टर मिलेगा आपको विशाखापत्तनम आंध्र प्रदेश में। फिर है मुफ्त मोबाइल स्कैनर एप्लीकेशन जिसका नाम है एयर स्कैनर को लॉन्च किया आईआईटी बॉम्बे ने। विशेष बिजली विरोधी पुलिस स्टेशनों की स्थापना करेगा तो आंसर होगा उत्तर प्रदेश, जहां पे बिजली चोरों, चोरी की शिकायतों पर तुरंत फैसले लिए जाएंगे।
It's time to experience something glorious. Unacademy Bank Combat. Compete, crack, conquer.
एक ऐसा संग्राम जो बैंक एस्पिरेंट्स को लाएगा अपने मंजिल के करीब।
इस चैलेंज का डटकर सामना करो और विजय पाओ।
The road is tough, but you are tougher.
Unacademy Combat is the best gamified version of tests, जहां आपको मिलेंगे best questions curated by the best educators और उसका video solutions हर contest के बाद।
पार्टिसिपेट कीजिए और पाइए all India rankings amazing prizes के साथ।
लगातार हर contest में पार्टिसिपेट कीजिए और अपनी रेटिंग्स बढ़ाइए।
तो मिलते हैं 20 December को और उसके बाद हर alternate Sunday only on Unacademy. Enroll now for free. Use your strength, passion and dedication and crack this challenge. Are you ready for this ultimate challenge? Are you ready to ace bank exams? Are you ready to get one step closer to your dream? Are you ready for Unacademy Bank Combat? Let's crack it!
फिर किस बीमा कंपनी ने लीगो नाम से आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस से आधारित चैटबॉट सर्विस शुरू की? तो आंसर होगा आईसीआईसीआई प्रूडेंशियल लाइफ इंश्योरेंस। फिर बताओ नागरिक उड्डयन सुरक्षा ब्यूरो की पहली महिला निदेशक डायरेक्टर जनरल कौन बनी? उषा पाड़े। बेसिकली इन्हें bureau of civil aviation security के डायरेक्टर जनरल का अतिरिक्त प्रभार मिला है। बढ़ते हैं आगे। फिर लोकसभा के सचिव के रूप में किसे नियुक्त किया गया? तो आंसर होगा उत्पल कुमार को। लोकसभा स्पीकर हमारे ओम बिरला है। फिर स्पाइस ऑक्सी नाम से एक नया वेंटिलेशन डिवाइस लॉन्च किया किसने? स्पाइस जेट ने, जिसका हेडक्वार्टर गुड़गांव में है। फिर किस एयरपोर्ट ने C I I G B C national energy leader award जीता? तो आंसर होगा राजीव गांधी इंटरनेशनल एयरपोर्ट ने। फिर टॉप ट्वेंटी डेयरी कंपनियों की सूची में प्रवेश करने वाली पहली भारतीय डेयरी फर्म कौन सी बनी? आंसर होगा अमूल, जिसका हेडक्वार्टर गुजरात के आनंद ज़िले में है और इसके सीईओ हैं आर एस सोधी। और नेशनल मिल्क डे हम मनाते हैं 26 नवंबर को। वर्ल्ड मिल्क डे होता है एक जून को। फिर किसने विश्व का सबसे बड़ा सौर वृक्ष विकसित किया? तो आंसर होगा C S I R C M E R I ने, यानी कि council of scientific and industrial research और central mechanical engineering research institute. फिर किसने मेडबॉट नाम से एक remote control medical trolley develop की? तो आंसर होगा भारतीय रेलवे ने। तो कोविड 19 रोगियों को भोजन और दवा पहुँचाने में मदद करने के लिए ये रिमोट कंट्रोल ट्रॉली डेवलप की गई है मेडबॉट नाम से। फिर किस राज्य में बच्चों का पहला अखबार लॉन्च किया गया? तो आंसर होगा असम में, जिसका नाम है द यंग माइंड्स। फिर है भारत का पहला खिलौना निर्माण समूह ये कहाँ पे स्थापित किया गया? तो आंसर होगा कर्नाटक में। और कार्टून श्रृंखला स्कूबी डू के सह निर्माता जो रूबी का निधन हो गया, इनका संबंध किस देश से है, किस देश से ये? यूएसए से थे ये। बढ़ते हैं आगे। तो चलिए कल के Current Affairs को रिवाइज करते हैं। पहला प्रश्न पूछा जा रहा है, किसने golden peacock environment management award 2020 जीता? तो आंसर होगा सेल ने। सेल मतलब steel authority of India limited, जिसके अध्यक्ष है अनिल कुमार चौधरी। फिर एशिया पैसिफिक ब्रॉडकास्टिंग यूनियन का उपाध्यक्ष किसे चुना गया? तो आंसर होगा शशि शेखर वेम्पाती को। प्रसार भारती के ये वर्तमान में सीईओ हैं। फिर मानव विकास सूचकांक में कौन सा देश, यानी कि ग्लोबल ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स में कौन सा देश टॉप पे रहा? तो आंसर होगा नॉर्वे। भारत इसमें एक सौ इकतीसवें नंबर पर रहा है और इस इंडेक्स को जारी करता है यूनाइटेड नेशन डेवलपमेंट प्रोग्राम। फिर है 2030 के एशियाई खेलों की मेजबानी कौन सा देश करेगा? तो आंसर होगा कतर। कतर के दोहा में होंगे ये। 2022 का जो 19वां एशियन गेम्स होगा वो तो चाइना के हांगझाऊ में होगा, 2026 वाला जापान में होगा और 2030 वाला कतर के दोहा और 2034 वाला होगा सऊदी अरब के रियाद में।
फिर एक कोरोना से संक्रमित किस देश के प्रधानमंत्री एम्ब्रोस डलामनी का निधन हो गया? तो आंसर होगा स्वातिनी, ये साउथ अफ्रीकन कंट्री है। फिर है सिक्किम हाईकोर्ट के नए मुख्य न्यायाधीश किसे चुना गया? तो आंसर होगा जे के माहेश्वरी को। फिर बताओ, अम्मा मिनी क्लिनिक योजना शुरू की अभी किसने? तमिलनाडु की सरकार ने। फिर है विश्व का सबसे बड़ा हाइब्रिड नवीकरणीय ऊर्जा park, hybrid renewable energy park स्थापित किया कहाँ पे? गुजरात में। फिर है वाईएसआर मुफ्त फसल बीमा योजना किस राज्य सरकार ने शुरू की? तो आंसर होगा आंध्र प्रदेश सरकार ने। फिर बताओ, अभी यूनाइटेड नेशन एनवायरनमेंट प्रोग्राम ने चैंपियंस ऑफ द अर्थ 2020 में विज्ञान और नवाचार यानी कि साइंस एंड इनोवेशन कैटेगरी में किसे सम्मानित किया? तो आंसर होगा फेबिना लेंटर्ड्स को, ये जर्मन से है। अलग अलग कैटेगरी में ये अवार्ड दिए गए। बाकी daily current affairs वाले में मैं आपको सारी कैटेगरी बता चुका हूँ। फिर है किसने पांचवें और अंतिम अपतटीय गश्ती पोत जिसका नाम है आईसीजीएस सक्षम, इसको लॉन्च किया गोवा शिपयार्ड लिमिटेड ने। आईसीजीएस मतलब होता है इंडियन कोस्ट गार्ड शिप। फिर है किस देश ने अंगारा ए फाइव स्पेस रॉकेट को लॉन्च किया? तो आंसर होगा रशिया ने। बढ़ते हैं आगे, स्टैटिक क्वेश्चंस की बात करेंगे। बताओ जम्मू कश्मीर के दूसरे लेफ्टिनेंट गवर्नर कौन बने? तो आंसर होगा मनोज सिन्हा। फिर है एयरटेल पेमेंट बैंक के एमडीसीओ ये कौन है? अनुब्रत विश्वास है। फिर है यूपीएससी के नए अध्यक्ष बने थे कौन? प्रदीप कुमार जोशी। विप्रो के एमडीसीओ कौन है? थियरी डेलापोर्ट नए बने थे। फिर बताओ न्यू डेवलपमेंट बैंक के अध्यक्ष कौन है? मार्कोस ट्रायजो हैं। और एशियन डेवलपमेंट बैंक के वाइस प्रेसिडेंट का नाम क्या है? अशोक लवासा है। फिर बताओ नेशनल हैंडलूम डे हम कब मनाते हैं? सात अगस्त को मनाते हैं। और ग्लोबल यूनिकॉर्न 2020 की लिस्ट में भारत कौन से स्थान पर रहा? भारत चौथे स्थान पर रहा। यूनिकॉर्न कंपनीज हम उनको कहते हैं जिनका टर्नओवर एक बिलियन डॉलर से ज़्यादा हो। पहले नंबर पे यूएसए, मतलब यूएसए में सबसे ज़्यादा यूनिकॉर्न कंपनीज हैं, फिर चाइना, फिर ब्रिटेन और फिर है भारत। फिर बताओ देश का पहला हिम तेंदुआ संरक्षण केंद्र ये कहाँ पे स्थापित किया जाएगा, बनाया जाएगा? तो आंसर होगा उत्तराखंड में। वैसे एक हेमिस नेशनल पार्क मिलेगा आपको लद्दाख में, जो कि स्पेशली फेमस है फॉर स्नो लेपर्ड। एलआईसी के चेयरमैन का नाम बताओ, एम आर कुमार है। बढ़ते हैं आगे, डेज की बात करेंगे। पहला प्रश्न है world elder abuse awareness day, यह हमने 15 जून को मनाया, जिसकी थीम रही लिफ्टिंग अप वॉइसेस। एक international day of older person भी होता है जो हम हर साल एक अक्टूबर को मनाते हैं। फिर एक ग्लोबल विंड डे 15 जून को मनाया हमने। फिर अंतर्राष्ट्रीय परिवार प्रेक्षण दिवस, यह हम 16 जून को मनाते हैं, international day of family remittance. इसकी थीम थी building resilience in times of crisis. एक अंतर्राष्ट्रीय परिवार दिवस भी होता है जो हम 15 मई को मनाते हैं।
फिर है विश्व मरुस्थलीकरण व सूखा रोकथाम दिवस, world day to combat desertification, ये हम 17 जून को मनाते हैं और इसकी थीम थी food feed fibre the link between consumption and land. फिर है ऑटिस्टिक प्राइड डे, ये हमने 18 जून को मनाया। एक वर्ल्ड ऑटिज्म अवेयरनेस डे भी डे भी होता है जो हम 2 अप्रैल को मनाते हैं, जिसकी थीम रही थी द ट्रांजिशन टू एडल्टहुड। वैसे 18 जून को कर्नाटक ने मास्क दिवस भी मनाया था। फिर है विश्व सिकल सेल दिवस, ये 19 जून को मनाया। फिर है विश्व शरणार्थी दिवस, ये 20 जून को मनाया, जिसकी थीम थी एवरी एक्शन काउंट्स। फिर है इंटरनेशनल योगा डे 21 जून को मनाया, जिसकी थीम थी yoga for health, yoga at home. फिर है वर्ल्ड म्यूजिक डे, ये तो हम 21 जून को ही मनाते हैं। 21 जून को एक और डे होता है वैसे, वर्ल्ड हाइड्रोग्राफी डे। फिर है United Nation Public Service Day, संयुक्त राष्ट्र लोक सेवा दिवस 23 जून को मनाया। 23 जून को अंतर्राष्ट्रीय विधवा दिवस, इंटरनेशनल विडो डे भी मनाया हमने। तो गाइज ये था आज का हमारा Current Affairs का रिवीजन वाला वीडियो। वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे लाइक जरूर करना, शेयर करना मत भूलना। आप कुछ क्वेश्चंस आप लोगों से पूछे जाएंगे, क्वेश्चंस आप लोग लगाइएगा और देखिएगा कितने क्वेश्चंस आप लोगों से बन पा रहे हैं। बाकी हम इनको कल सॉल्व करते हैं। ये रहे क्वेश्चन आपके सामने।